हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी का sheetal uttarakhandi vlog में। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ मिक्स दाल चिला। इसे मिक्स दाल सारी दालों को मैंने मिक्स किया है। इसका चीला कैसे बनाते हैं अभी मैं आपको बताऊंगी। ये मैंने मिक्सर जार ले लिया है, इसमें मैंने दाल डाल दी है। अब हम इस दाल को ग्राइंड करेंगे, इस दाल को पीसेंगे हम, एकदम बारीक से पीसेंगे हम इस दाल को। देख लीजिए, थोड़ा सा इसमें पानी भी आप ऐड कर सकते हो ताकि ये दाल थोड़ा अच्छे से बारीक से पीसे। मैं इसे मिक्सी जार में भर के भर के मैं इसको पीस दूँगी, एकदम ग्राइंड कर दूँगी मैं इसको। अभी मैं ये पेस्ट एक कटोरे में डाल देती हूँ। एकदम कितना बारीक पीस रखा है ये पेस्ट, मैं एकदम इसे कटोरे में डाल दूँगी। एकदम मैंने इसको कटोरे में डाल दिया है और चम्मच से और भी जितना इस पे लगा हुआ है सारा डाल दूँगी। मैंने इसमें दो चम्मच बेसन ऐड किया है, आप चाहे तो आप इसमें आटा भी डाल सकते हो, और बेसन से स्वाद अच्छा आता है इसलिए डाली मैंने। और जिसमें ये पानी है, ये पानी भी मैं इसी में डाल दूँगी। और अभी इसे अच्छे से बेसन और दाल को एक साथ मिलाऊंगी मैं, पूरी दाल और बेसन को एक साथ। तो इस घोल को मैं एकदम मिला देती हूँ। इसमें मैं मसाले डाल दूँगी, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, मसाले, हल्दी और नमक स्वाद के अनुसार। और मैं इसमें थोड़ा सा पुदीना का पाउडर भी डालूँगी और मैं इसे अच्छे से अब मिक्स कर लूँगी। बहुत अच्छे से मैं इसको मिक्स करूँगी, अभी आपको बताऊँगी, क्योंकि ये सारी चीज़ें मिक्स होनी चाहिए तभी हमारा चीला अच्छे अच्छा बन के तैयार होगा। तभी हम देखो दोस्तों, मैंने कितना अच्छे ढंग से इस बैटर को तैयार किया है, सब चीज़ इसमें ऐड कर दिया है और इस घोल को अच्छे से मैंने वो कर दिया, अच्छे से मिला दिया है मैंने घोल को, पूरे घोल को मैंने अच्छे से मिला दिया है दोस्तों। अब मैं गैस में एक तवा रखूँगी और इसमें डालेंगे थोड़ा सा देसी घी। आप चाहे तो इसमें रिफाइंड का यूज कर सकते हो, सरसों का तेल ना डालें, सर को सरसों से के तेल से अच्छा नहीं बनता है। अब डालेंगे हम उसमें ये बैटर जो मैंने तैयार किया हुआ है, एकदम गोल गोल फैलाएंगे, करछी की उल्टी साइड से हम इसको फैलाएंगे ताकि ये रोटी एकदम गोल लगे, रोटी की तरह लगे। और दोस्तों ये बहुत अच्छा, बहुत स्वादिष्ट होता है तैयार बनके। अभी हम इसे पकने के लिए रख देते हैं। तो दोस्तों अभी हम इसे पकने के लिए रख देंगे, थोड़ी देर में हम इसे चेक करेंगे कैसा। अभी देखो दोस्तों, मैं इसे पलट देती हूँ और एकदम अच्छा सा सिक्के ये तैयार हो गया है। हम साइड से इसे थोड़ा-थोड़ा दबा देंगे और पलट देंगे। देखिए कितने अच्छे से ये पक रहा है, कितने अच्छे से ये तैयार हो गया है दोस्तों। देख लीजिए कितना स्पंज टाइप का लग रहा है। इसी तरीके से मैं सारे चीले बना दूंगी दोस्तों। ऐसे गोल गोल आपको घुमाना है और आपको इसी तरीके से इसको बैटर को तैयार करना है और इसमें घी डाल के और इसे एकदम।
इसी तरीके से हम सारे चीले पका देंगे। अच्छे तरीके से हम इनको पकाएँगे। ये भी दोस्तों सिक्के तैयार हो चुका है मेरा ये दूसरा वाला चीला। दोस्तों, इसी तरीके से हम इन सारे चीलों को पका देंगे और ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। आप इन्हें बच्चों के टिफ़िन में कहीं भी, किसी भी टाइम खा सकते हैं और बच्चों के लिए ये बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं और ये बच्चे इसे आसानी से खा भी लेते हैं। एकदम पराठे की तरह होते हैं, एकदम सॉफ्ट और स्पंज होते हैं। दोस्तों, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट।